Exercise 4.2 देखिए क्वेश्चन नंबर 3 इन्होंने क्या पूछा, give the step you will use to separate the variable and then solve the equation. यानी कहने का मतलब ये क्वेश्चन इन्होंने ये पूछा है, चर को पृथक करने के लिए आप जो चरण प्रयोग करेंगे उसे बताइए और फिर इक्वेशन को यानी समीकरण को हल कीजिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 3 में डी पार्ट है, बारी बारी से सॉल्व करेंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन को हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम सॉल्व करवाएंगे। तो देखिए ए पार्ट में इन्होंने क्या पूछा, 3n - 2 = 46। तो सबसे पहले यहां ध्यान दीजिए 3n यानी न्यूमेरिकल और वेरिएबल दोनों पार्ट है यहाँ पे। तो सबसे पहले यहाँ देखिए -2 है, तो यानी केवल न्यूमेरिकल पार्ट है, पहले इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखिए कहने का मतलब ये है कि माइनस का 2 है तो हम क्या करेंगे, बोथ साइड, दोनों साइड में हम क्या करेंगे, प्लस का 2 ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या है माइनस का 2 है तो प्लस का 2 लेंगे। अगर यहाँ पे प्लस का 2 रहता तो हम क्या करते हैं, माइनस का 2 लेते हैं। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे लिखिए स्टेप 1, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे ऐड 2 to both sides. ठीक है, हिंदी मीडियम लिखे यहाँ पे। स्टेप का मतलब होता है चरण 1 यानी 1। यहां लिखेंगे दोनों पक्षों में 2 जोड़ने पर। ठीक है, तो देखिए इधर भी 2 जोड़ेंगे और इधर भी 2 ऐड करेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए क्या मिला, 3n है, आईडीटी लिखिए 3n, minus का 2 है तो माइनस का 2 लिखिए। अब देखिए माइनस का 2 है तो हम क्या ऐड करेंगे, प्लस का 2, is equals to है, is equals to 46 है तो 46 लिखिए। इधर हमने कौन सा नंबर ऐड किया, प्लस का 2, तो इधर भी प्लस का 2 लेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ माइनस का 2 है और यहाँ क्या है, प्लस का 2, तो माइनस प्लस से क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। तो बचा क्या हमारे पास, 3n, लिखिए 3n, यहाँ क्या बचा is equals to, अब देखिए 46 प्लस 2 कितना हो गया, 46 प्लस 2 यानी 48। ठीक है, ये स्टेप 1 का सॉल्यूशन है। चलिए स्टेप 2 करते हैं।
यानी अब इसको सोल्व करेंगे। तो देखिए 3n है, तो 3n है तो इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का। तो जब मल्टीप्लाई हो तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो देखिए 3n है तो यहाँ पे क्या करेंगे, अपॉन 3 करेंगे। चलिए लिख कर दिखाते हैं आपको। यहाँ पे लिखेंगे स्टेप 2, ठीक है। यहाँ लिखेंगे डिवाइड बोथ साइड्स बाय 3। देखिए यहाँ पे 3n है, कौन सा नंबर है इधर, 3 है, तो दोनों साइड हम 3 से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। हिंदी मीडियम लिखे यहाँ पे लिखेंगे चरण 2, ठीक है। यहाँ लिखेंगे दोनों पक्षों में 3 से भाग देने पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या मिला, 3n है, तो यहाँ पे लिखिए 3n, तो यहाँ कौन सा नंबर है, 3 है, तो अपॉन कर देंगे। इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, यानी 3 से। Is equals to है, is equals to क्या मिला यहाँ पे 48, तो यहाँ पे लिखिए 48 अपॉन कौन से नंबर से डिवाइड कर रहे हैं, 3 से, तो यहाँ भी क्या करेंगे, 3 लिख देंगे। यहाँ देखिए 3 से 3 गया, यहाँ देखिए 3 1 जा 3, 3 1 जा 3, 1 बचा यानी 18, 3 6 से क्या मिला 18, यानी कितना मिल गया 16। तो फाइनली आंसर कितना आ गया यहाँ पे, n बचा, n लिखिए is equals to क्या मिला यहाँ पे 16। ये ए पार्ट का फाइनली आंसर है। चलिए बी पार्ट देखते हैं। तो देखिए बी पार्ट में इन्होंने क्या दिया, 5m plus 7 is equals to 17। तो सबसे पहले क्या करेंगे, न्यूमेरिकल पार्ट को सॉल्व करेंगे, यानी प्लस का 7 को सॉल्व करेंगे। चलिए यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले स्टेप 1। तो देखिए प्लस का 7 है, हम पहले ही बताए थे जब भी प्लस हो तो हम माइनस करेंगे, जो नंबर है प्लस का 7 है तो यहाँ माइनस का 7 ले लेंगे, ठीक है, दोनों साइड। तो यहाँ पे लिखेंगे स्टेप 1 में सब्ट्रैक्ट 7 from both sides. ठीक है, हिंदी मीडियम लिखेंगे यहाँ पे। स्टेप का मतलब होता है चरण, 1 है एक करेंगे, यहां लिखेंगे दोनों पक्षों में 7 घटाने पर। चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए 5m है तो लिखिए 5m, plus का 7 है तो लिखिए प्लस का 7। तो देखिए यहाँ प्लस का 7 है तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस का 7 is equals to है, is equals to कितना मिला 17। तो देखिए इस साइड में कौन सा नंबर हम माइनस कर रहे हैं यानी घटा रहे हैं, माइनस का 7 है तो यहाँ भी माइनस का 7 लेंगे। ठीक है, अब यहां देखिए प्लस का 7 है और माइनस का 7 है तो प्लस माइनस कैंसिल हो गया, बचा क्या हमारे पास 5m। लिखिए यहाँ पे 5m is equals to, अब यहां देखिए 17 है और माइनस 7, तो 17 में से माइनस 7 करेंगे क्या मिलेगा 10। ठीक है, चलिए अब इसको सोल्व करेंगे 5m को। तो ध्यान दीजिएगा 5m है, इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का। तो जब भी मल्टीप्लाई हो तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। कौन सा नंबर है इस साइड में, लेफ्ट साइड में 5 है, तो हम 5 से क्या करेंगे, बोथ साइड डिवाइड करेंगे। तो यहां पे लिखिए स्टेप 2, यहां लिखिए डिवाइड बोथ साइड्स बाय कौन सा नंबर है 5। ठीक है, हिंदी मीडियम लिखे यहाँ पे। स्टेप का मतलब होता है चरण, 2 है यानी 2, यहां पे लिखिए दोनों पक्षों में 5 से भाग देने पर। ठीक है, तो देखिए यहां पे 5m है, यहां पे लिखेंगे 5m, divide करेंगे, कौन सा नंबर है 5 है, 5 से डिवाइड करेंगे, is equals to है, is equals to क्या मिला 10, अपॉन कौन से नंबर से हम डिवाइड कर रहे हैं 5 से, तो यहां भी 5 लिखेंगे। ठीक है, तो यहां देखिए 5 से 5 गया, 5 1 जो 5, 5 2 जो 10। तो फाइनली आंसर कितना आ गया यहाँ पे, m बचा, m लिखिए is equal to यहाँ क्या बचा 2। ये हमारा फाइनली बी पार्ट का आंसर है। चलिए सी पार्ट देखते हैं। तो देखिए सी पार्ट में इन्होंने क्या दिया, 20p upon 3 is equal to 40। तो देखिए यहाँ पे 20p upon 3 है, तो क्या करेंगे, देखिए डिवाइड में है तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे। कौन से नंबर से, नीचे कौन सा नंबर है, 3 है, तो हम 3 से दोनों साइड क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे स्टेप 1, ठीक है, यहां लिखेंगे मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय कौन सा नंबर है, 3 है, यहाँ पे 3 लिख देंगे। हिंदी मीडियम लिखेंगे चरण 1, ठीक है, यहां लिखेंगे दोनों पक्षों में 3 से गुणा करने पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या मिला, 20p, लिखिए 20p upon क्या मिला 3। तब क्या करेंगे, 3 से गुणा करेंगे, तो यहाँ इंटू कीजिए 3 is equals to है, is equals to यहाँ क्या मिला 40, 40 कीजिए। हमने इस साइड कौन से नंबर से मल्टीप्लाई किया, 3 से, तो इधर भी 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखिए यहाँ पे 3 से 3 गया, बचा क्या हमारे पास 20p, यहाँ पे लिख दीजिए 20p is equals to, अब देखिए एक मिनट के लिए जीरो भूलिए, 4 3 से क्या मिला 12, 0 बचा उतार लीजिए। ये स्टेप 1 का सॉल्यूशन मिला। अब देखिए यहाँ पे 20p है, ठीक है, इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का, तो अब क्या करेंगे हम, डिवाइड करेंगे। जब मल्टीप्लाई हो तो डिवाइड करेंगे, डिवाइड हो तो मल्टीप्लाई करेंगे। किससे करेंगे डिवाइड, 20 से। इधर कौन सा नंबर है, 20, तो दोनों साइड 20 से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको स्टेप 2, ठीक है, लिखिए यहाँ पे डिवाइड both side by 20, क्योंकि इधर कौन सा नंबर है, 20 है। चलिए हिंदी मीडियम लिखेंगे यहाँ पे चरण 2, दोनों पक्षों में 20 से भाग देने पर। चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखिए क्या मिला, 20p है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए 20p upon किसे भाग देंगे, 20 से, ठीक है। Is equals to है, is equals to क्या मिला, 120। यहाँ पे लिखिए 120 अपॉन लेफ्ट साइड में कौन से नंबर से डिवाइड कर रहे हैं, 20 से, तो राइट साइड में भी किससे डिवाइड करेंगे, 20 से। अब देखिए 20 से 20 गया, 1 0 से 1 0 गया, 2 1 जा 2, 2 6 जा 12। तो फाइनली आंसर कितना आ गया हमारे पास, p बचा, p लिखिए is equals to क्या मिला, 6। ये हमारा फाइनली सी पार्ट का आंसर है। चलिए डी पार्ट देखते हैं। तो देखिए डी पार्ट में इन्होंने क्या दिया, 3p upon 10 is equals to 6। तो यहां देखिए 3p upon 10 है, डिवाइड हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, पहले ही बताएं, जब डिवाइड हो तो क्या करेंगे, हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। डिवाइड में जब दे तो मल्टीप्लाई करेंगे, और जब मल्टीप्लाई में दे तो डिवाइड में करेंगे, ठीक है। तो यहां पे लिखिए स्टेप 1, ठीक है। यहां लिखिए मल्टीप्लाई बोथ साइड्स 10, नीचे कौन सा नंबर है, 10 है, तो 10 से ही क्या करेंगे, दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। हिंदी मीडियम लिखे यहाँ पे चरण 1, यहां लिखेंगे दोनों पक्षों में 10 से गुणा करने पर। तो देखिए यहाँ पे 3p है, यहां लिखेंगे 3p upon क्या मिला, 10। अब क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे यानी गुणा करेंगे, कौन से नीचे कौन सा नंबर है, 10 है, तो यहां भी 10 देंगे, ठीक है। Is equals to क्या मिला, 6 इंटू कौन से नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, लेफ्ट साइड में 10 से, तो इधर भी 10 लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे 10 से 10 गया, बचा क्या हमारे पास 3p, यहां लिखिए 3p is equal to 6 10 जो क्या मिला 60 यानी 60। ठीक है, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखिए 3p है, क्या संबंध है दोनों के बीच में, मल्टीप्लाई का है, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो यहां पे लिखेंगे स्टेप 2, ठीक है, यहां लिखेंगे डिवाइड बोथ साइड्स बाय, कौन से नंबर से करेंगे डिवाइड दोनों साइड, यहां कौन सा नंबर है लेफ्ट साइड में 3 है, तो 3 से हम क्या करेंगे दोनों साइड डिवाइड करेंगे। हिंदी मीडियम लिखेंगे यहाँ पे चरण 2, दोनों पक्षों में 3 से भाग देने पर। तो देखिए यहाँ पे क्या मिला, 3p है तो यहां लिखिए 3p upon, दोनों के बीच में क्या संबंध है, मल्टीप्लाई का है, तो हम डिवाइड करेंगे, कौन सा नंबर है इधर 3 है तो यहाँ 3 देंगे, is equals to है, is equals to क्या मिला 60 अपॉन लेफ्ट साइड में कौन से नंबर से डिवाइड कर रहे हैं 3 से, तो इधर भी 3 से डिवाइड करेंगे। तो देखिए यहाँ पे 3 से 3 गया, 3 1 जा 3, 3 2 जा क्या मिला 6, 0 बचा उतार लीजिए। तो फाइनली आंसर कितना आ गया, p is equals to क्या मिला 20। ये हमारा फाइनली आंसर है। ये क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो गए, that's it.